विपक्षी गठबंधन पर बीजेपी का बड़ा हमला। आपको बताएं कि पार्टी नेता mukhtar abbas naqvi ने तीखा तंज किया है। INDIA गठबंधन में सांप सीढ़ी का खेल चल रहा है, हर कोई एक दूसरे का पैर खींच रहा है। सांप सीढ़ी के खेल से सियासी मेल नहीं हो सकता। तो mukhtar abbas naqvi का यह बड़ा बयान आप सुनिए जरा इसे।
इंडिया अलायंस की बैठक के लिए तमाम विपक्षी नेता मुंबई में जुट रहे हैं, लेकिन इस सबके बीच में सवाल अभी भी बना हुआ है कि आखिर विपक्ष का वो चेहरा कौन होगा जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 2024 के चुनावों में टक्कर देगा। उसको लेकर के असमंजस भी है और स्थिति साफ भी नहीं होती दिख रही है। हमारे साथ मौजूद है mukhtar abbas naqvi साहब। सर, इंडिया अलायंस तो बन गया है, लेकिन चेहरे को लेकर के अभी भी असमंजस है।
ये सियासी मेल नहीं है बल्कि सांप सीढ़ी का खेल है। इसमें सीढ़ी चढ़ने वाले तो फुटकर में हैं और एक दूसरे की टांग घसीटने वाले थोक में हैं। एक चढ़ेगा दूसरा घसीटेगा उनको, क्योंकि ये बात बहुत स्पष्ट है कि इस जुगाड़ के जमघट से जनाधार के जनादेश के पनघट तक नहीं पहुंचा जा सकता। अब ये सोच रहे हैं कि सांप सीढ़ी के जो है वो खेल से जो है वो कोई सियासी मेल हो जाएगा। और जहाँ तक सवाल है जमघट का, जमघट करिए, सब ये जमघट करते रहते हैं सियासी, उनका सफ़र कब किधर का हो जाए, इधर का दिखता रहे और उधर का हो जाए, तो ये तो चलता रहेगा। लेकिन मोदी जी के काम की गिनती ने इस कुनबे का गणित बिगाड़ दिया है।
लेकिन सर, शुरुआत में जब ये इंडिया अलायंस बना था तो चर्चा ये हो रही थी कि नीतीश कुमार सबको जोड़ रहे हैं, वो चेहरा हो सकते हैं। अब नीतीश कुमार कह रहे हैं कि नहीं नहीं, मैं तो जो उस रेस में ही नहीं हूँ, मैं तो चाहता हूँ कि कोई और चेहरा रहे। ममता बनर्जी का नाम अलग सामने आ रहा है।
को न चेहरा है इनके पास, न मोहरा है इनके पास। पिछली बार मोहरा वोहरा दिखाया था इन्होंने, अब तो चेहरा भी नहीं है, मोहरा भी नहीं है। अब तो जो है वो सियासी मेल नहीं बल्कि सांप सीढ़ी का खेल है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
लेकिन सर, इस सबके बीच में जो है कांग्रेस के नेताओं की तरफ से बयान सामने आने लगा जिसमें यह कहा जा रहा है कि कांग्रेस ही सबसे बड़ा दल है, और चर्चा तो अब ये भी होने लगी कांग्रेस के नेताओं की तरफ से ही कि राहुल गांधी इस अलायंस का चेहरा बनने चाहिए।
अब एक चीज़ बहुत अजीब सी स्थिति है कि अभी वैकेंसी ना है ना होने वाली है, इनको ही मालूम है, लेकिन बिना वैकेंसी के जो है वो लगभग 2 दर्जन से ज़्यादा जो है वो उम्मीदवार दिखाई पड़ रहे हैं, और वो उम्मीदवार जो है वो एक दूसरे को पहले से टांग खिंचाई शुरू कर। इसीलिए मैंने कहा सियासी मेल नहीं, सांप सीढ़ी का खेल है। और इस सांप सीढ़ी के खेल में एक दूसरे की ऐसी टांग खिंचाई होगी, ऐसी टांग खिंचाई होगी कि 2024 के चुनावी चौपाल पे चारों खाने चित होंगे।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP live app अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।